नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Gopal और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel go with Gopal. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद इस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। मेरे इस चैनल में शिक्षा भर्ती परीक्षा से संबंधित और CTET, uptet, GK और एजुकेशनल से वीडियो ही इसमें मैं अपलोड करता रहता हूं, इसलिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ पृथ्वी की संरचना, जो शिक्षक भर्ती परीक्षा का सबसे प्रथम अध्याय है। सामान्य ज्ञान में ही पूछा जाएगा। तो चलिए हम पृथ्वी की संरचना के बारे में थोड़ा यहाँ समझ लेते हैं। शॉर्ट में हमने इसमें कुछ नोट्स बनाए हैं, उन्हीं से हम जो है क्वेश्चन पुटअप कर लेंगे। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी को मुख्यतः कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो पृथ्वी को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला है हमारा crust and second mantle and third हमारा कोर। तो हम इस तरह से मानेंगे कि पृथ्वी को तीन हिस्सों में विभाजित किया गया है। उसकी सतह को, जो सबसे ऊपरी सतह होती है उसको क्रस्ट माना गया है, उसके बाद जो नीचे का पार्ट है उसको मेंटल, और उसके बाद जो सबसे नीचे का पार्ट है उसको कोर माना गया है। यहाँ कोर को दो पार्ट में डिवाइड किया है, इनर कोर और आउटर कोर। मेंटल को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो ये हमारी पृथ्वी की आंतरिक संरचना है कि हमारी पृथ्वी अंदर से कैसी है, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं। इस आधार पर जो है पृथ्वी की संरचना को तीन भागों में विभाजित किया गया है। तो चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं। ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जा सकते हैं, हम तीनों ही आंसर हमें लिखने पड़ेंगे। इसमें क्रस्ट, मेंटल और कोर ये क्रम है इनका। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भूपटल या भूपर्पटी किसे कहते हैं? जैसे हम सरफेस की बात करें तो पृथ्वी की बाहरी सतह जिस पर महाद्वीप तथा महासागर स्थित हैं, पृथ्वी की वह बाहरी सतह जिस पर महाद्वीप और महासागर स्थित होते हैं उसे भूपटल या क्रस्ट कहते हैं। इंग्लिश में हम क्रस्ट कहते हैं उसको। सामान्यतः भूपटल की मोटाई 8 से 40 किलोमीटर होती है। जो ऊपरी पार्ट होता है हमारा पृथ्वी का, अगर हम 8 से 40 किलोमीटर मान के चलें, नीचे जाएं 40 किलोमीटर गहराई में, तो उतना पार्ट हमारा भूपटल कहलाता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसकी बाहरी परत अवसादी चट्टान, यानी बाहरी परत जो है सेडिमेंट्री रॉक से बनी होती है, जिसे हम ये कह सकते हैं कि भूपटल की रचना सियाल, यानी उस सेडिमेंट्री रॉक जो है उसमें उसको इसके नाम दिया है सियाल, कि सियाल अर्थात सिलिका और एल्यूमिनियम से बनी होती है। यानी इस पृष्ठ में जो सबसे अधिक तत्व पाया जाता है वो एक सिलिका है और एल्यूमिनियम है, इसलिए इसका नाम शॉर्ट में करके सियाल रख दिया गया है।
यानी दोनों तत्व की अधिकता के कारण इसको नाम SiAl, Si है हमारे सिलिका का, Al है एल्यूमिनियम का। तो अब हम इस फिगर को अगर गौर से देखें तो देखिए इसमें तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला पार्ट हमारा क्रस्ट का है, दूसरा ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल, यानी मेंटल को दो भागों में विभाजित किया गया है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारा मेंटल है जिसमें ऊपरी मेंटल और निचले मेंटल है। थर्ड हमारा क्रोड था, क्रोड का भी हमारा दो हिस्से में डिवाइड किया गया है, एक बाहरी क्रोड और एक आंतरिक क्रोड। ये जो डिवाइडर हैं बीच में, ये जब दोनों पृष्ठों को अलग करने के बाद बीच में जो रेखा इनको अलग करती है, यानी जो परत इनको अलग करती है, उनका नाम है यहाँ पर। यानी जैसे कि हम ये कहें कि ऊपरी मेंटल और निचली मेंटल के बीच में जो परत पाई जाती है उसका नाम रेपेटी असंबद्धता होगी। ये हम याद रखेंगे, आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पर ये गुटेनबर्ग असंबद्धता है, ये लेहमन असंबद्धता है, जिसमें बाह्य कोड और आंतरिक कोड के बीच में पाई जाती है। गुटेनबर्ग जो है मेंटल और क्रोड के बीच में पाई जाती है। और ये कोनार्ड असंबद्धता दोनों क्रस्ट यानी बेसाल्ट और तुम्हारे बेसाल्ट और ग्रेफाइट चट्टानों के बीच में ये लेयर पाई जाती है, इसे कोनार्ड असंबद्धता कहते हैं। तो इन असंबद्धताओं के बारे में हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। कुछ क्वेश्चन मैंने इसी पर बनाए हुए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मेंटल किसे कहते हैं? मेंटल भूपटल और क्रोड के बीच को मेंटल कहते हैं। मेंटल की परिभाषा है, हमने कहा कि क्रस्ट के बाद जो विभाजित भाग है पृथ्वी का, संरचना का, उसको हम मेंटल कहते हैं। तो मेंटल जो होगा वो भूपटल और क्रोड के बीच के भाग होगा। भूपटल और क्रोड के बीच के भाग को मेंटल कहते हैं। ये दो भागों में विभाजित किया गया है, ये किया गया है ऊपरी मेंटल में और निचली मेंटल में, जिसे हम अपर मेंटल और लोअर मेंटल भी बोलते हैं। यह पटल सीमा, सीमा वो था हमारा सियाल, वो उसको नाम दिया था सियाल, इसको दिया गया है सीमा। तो यह पटल सीमा अर्थात सिलिका और मैग्नीशियम, सिलिका दोनों में था लेकिन वहाँ एल्यूमिनियम था या मैग्नीशियम है, यह मैग्नीशियम से बनी हुई है। ये जो परत है वो सिलिका और मैग्नीशियम से बनी हुई है, इसलिए इसी परत से ज्वालामुखी का लावा निकलता है। इसलिए इम्पोर्टेंट है हमारी लाइन कि ये मेंटल लेयर है, इसमें से ही ज्वालामुखी का लावा निकलता है, इसलिए ये क्षारीय होती है, इसलिए ये लेयर क्षारीय होती है और निचली परत मुख्यतः महासागरों के नीचे होती है। ये यानी महासागर और महाद्वीप दोनों पर ये पाई जाती है। तो जो निचली परत है इसकी वो महासागरों के नीचे होती है। अतः महासागरीय सतह का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों से हुआ है। तो महासागर की जो सतह है उनका निर्माण तो हमारे बेसाल्ट चट्टानों से होता है।
तो इसमें सीमा की जो शॉर्ट फॉर्म है वो SI से सिलिका ही है, बट Mg से यहाँ पर मैग्नीशियम हो गया है, जिसकी शॉर्ट के यानी आगे के दो लेटर इन्होंने ले लिए हैं। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्रोड किसे कहते हैं? मेंटल से निचले भाग को अथवा पृथ्वी के केंद्रीय भाग को हम क्रोड कहते हैं। यह भी दो भागों में विभाजित किया गया है। एक है हमारा पहला आंतरिक कोर और दूसरा है बाहरी कोर। इस परत को निफे अर्थात निकल और लोहा यानी Fe ferrum बोलते हैं इसको, नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें इन तत्वों की प्रधानता होती है। इसकी गहराई 2900 किलोमीटर से केंद्र तक है, जिसका घनत्व सबसे अधिक होता है क्योंकि ये पृथ्वी का केंद्र है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर घनत्व सबसे ज़्यादा होगा। और फिगर में भी देखें तो 13.6 सबसे सेंटर पर हमारा इसका घनत्व दे रखा है, घनत्व की लाइन दे रखी है यहाँ पर। तो कोर का जो हमारा घनत्व है वो बाह्य कोर यहाँ से शुरू होता है और यहाँ से यानी लगभग 10 से हमारा जो है घनत्व शुरू हो जाता है और 13.6 तक ये चलता है। और क्रस्ट का घनत्व सबसे कम यानी 2.90 यहाँ पर है। ये घनत्व की सेंट दे रखी है, यहाँ पर किलोमीटर दे रखे हैं कि 6370 किलोमीटर हमारी पृथ्वी की गहराई है। पूरी गहराई हम मान के चलें तो 6370 किलोमीटर है, जिसमें कोर की 2900 से 6370 लगभग लगभग 6400 6400 किलोमीटर तक ये कोर माना जाता है। इससे 2900 से ऊपर 200 हमने कहा था ना, वह 0 से 40 यानी 40 किलोमीटर तक तो हम क्रस्ट को मानते थे। यानी 40 के बाद जो है 40 से 2900 तक हमारा जो है मेंटल चलता है। 2900 के बाद 6400 तक हमारा कोट चलता है। तो विभाजन किया गया किलोमीटर के आधार पर और यहाँ पर है हमारा ये घनत्व के आधार पर। तो इसके बाद इसको हम ध्यान में रखेंगे क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पृथ्वी के केंद्र का घनत्व कितना है, तो हम 13.6 लिखेंगे। क्रस्ट का कितना है 2.90 लिखेंगे। पृथ्वी की गहराई कितनी है तो हम ये लास्ट 6370 लिख देंगे। तो इससे भी क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए इसको फिगर को भी हमें ध्यान से देखना है। <clears throat> हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाहरी क्रोड क्या है? बाहरी क्रोड की गहराई लगभग लगभग हमारी 2900 से 5150 किलोमीटर तक है। इसको हम जो है 5200 भी लिख सकते हैं, 5200, लेकिन हमारे लगभग 2900 से ये 5150 किलोमीटर तक इसकी गहराई बताई गई है। बाहरी कोड का सेक्शन हमारा ये है, इसमें 2900 से 5150 किलोमीटर तक इसकी गहराई बताई गई है। और इसका जो घनत्व है वो हमारा 13 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। इसका घनत्व जो है वो 13 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। लेकिन इस बाहरी क्रोड की जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि पृथ्वी का यह भाग द्रव अवस्था में पाया जाता है, लिक्विड फॉर्म में है ये। तो ये भाग हमारे द्रव अवस्था में अत्यधिक दबाव और तापमान के कारण पाया जाता है। तो कभी कभी इस पर बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि पृथ्वी का कौन सा भाग द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो वह हमारा बाहरी क्रोड। आंतरिक क्रोड की हम बात करें तो ये पृथ्वी का केंद्र, यानी कि अब बिल्कुल सेंटर पे बात आ गए, हम बिल्कुल पीक पर आ गए पृथ्वी की सेंटर जिसे हम बोलेंगे। तो ये पृथ्वी का बिल्कुल केंद्र होता है, सर्वाधिक घनत्व क्षेत्र होता है, ठोस होता है और इसकी गहराई 5150 से 6400 किलोमीटर, यानी लास्ट बिल्कुल पॉइंट जो हमने बताया था 6370, बिल्कुल ये होता है। तो इसकी गहराई लास्ट है हमारी 6400 किलोमीटर। तो आंतरिक कोर जाहिर सी बात है पृथ्वी का जो सेंटर होगा वो कितना घनत्व वाला क्षेत्र होगा और बिल्कुल सॉलिड होगा और काफ़ी तापमान उसका वहाँ पर उच्च रहेगा, बहुत ही हाई टेम्परेचर रहेगा वहाँ पर। तो आंतरिक कोर के लिए जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो सिर्फ यही है कि उसकी गहराई कितनी है सतह से और सर्वाधिक घनत्व क्षेत्र कौन सा होता है। तो हम बताएंगे सर्वाधिक घनत्व क्षेत्र आंतरिक क्रोड होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। तो यहाँ हमने इसी से टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनाए, देखिए चलिए इनसे डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, पृथ्वी की संरचना को विभाजित करने वाले स्रोत लिखिए। यानी पृथ्वी की संरचना का जो विभाजन क्रस्ट, मेंटल और क्रोड में किया गया था वो किस आधार पर किया गया था। तो इसके दो स्रोत हमें मिलते हैं, एक तो मिलता है हमारा प्राकृतिक स्रोत और दूसरा मिलता है हमारा अप्राकृतिक स्रोत। दोनों ही स्रोत हमें मिलते हैं। इसमें हमारे लिए दो पॉइंट इम्पोर्टेंट है कि आखिर ऐसे ऐसे कौन से पॉइंट थे जिनमें से हमारा अप्राकृतिक स्रोत के द्वारा हमने इस पृथ्वी की संरचना को डिफाइन किया और प्राकृतिक स्रोत के द्वारा भी पृथ्वी की संरचना को डिफाइन किया है। तो देखिए हम इसको और आगे डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ही हमारा पृथ्वी की संरचना विभाजन के अप्राकृतिक स्रोत के बारे में बताइए कि क्या है। तो अप्राकृतिक स्रोत का मतलब यह है कि ऐसे कौन से फैक्ट थे जिनके द्वारा हमने पृथ्वी की संरचना को तीन विभागों में विभाजित कर दिया। तीन विभाग में विभाजित करने के लिए हमारे पास तीन अप्राकृतिक स्रोत, पहला है हमारा घनत्व और दूसरा है दबाव और तीसरा है तापमान। तीनों के आधार पर पृथ्वी की संरचना का निर्धारण किया गया था। घनत्व के कारण किया गया, दबाव के कारण किया गया, तापमान के कारण किया गया। नेक्स्ट है हमारा पृथ्वी संरचना विभाजन के प्राकृतिक स्रोत के बारे में बताइए।
तो प्राकृतिक स्रोत में हमारा एक ज्वालामुखी उद्गार आता है और एक भूकंप विज्ञान आता है। यानी ज्वालामुखी के जो उद्गार होते हैं उसके अकॉर्डिंग पृथ्वी की संरचना का विभाजन किया गया, और दूसरा भूकंप विज्ञान यानी भूकंप की जो पी और एस लहरें होती हैं उसके आधार पर उन्होंने जो है पृथ्वी का विभाजन कर दिया है। भूकंप विज्ञान एक लेटेस्ट नवीन तकनीक है, इसके आधार पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना का विभाजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पृथ्वी के गर्भ में जाने पर तापमान में कितनी वृद्धि होती है? तो इसका आंसर है 32 मीटर चलने पर 1 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ता है। तो पृथ्वी गर्भ में चलने पर 32 मीटर चलेंगे गहराई में तब हमारा 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाद्वीप और महासागर के नीचे कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं? तो महाद्वीप और महासागर के नीचे जो चट्टानें पाई जाती हैं तो इसमें हमारा है पहला महाद्वीप के नीचे ग्रेनाइट चट्टानें, महाद्वीप के नीचे ग्रेनाइट चट्टानें पाई जाती हैं, जबकि महासागरों के नीचे बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। इसको याद करने की आसान ट्रिक है, क्योंकि ये सागर है, सागर में साल्ट अधिक होता है, इसलिए हम इसको याद रख सकते हैं कि महासागर के नीचे बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं और महाद्वीप के नीचे ग्रेनाइट चट्टानें पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रस्ट में ग्रेनाइट और बेसाल्ट चट्टानों के बीच पाई जाने वाली परत को क्या कहते हैं? एक ग्रेनाइट और बेसाल्ट जो चट्टानें हैं इनके बीच में जो परत होती है जो इन दोनों को अलग करती है उसको हम कॉनराइड असमता बोलते हैं। कॉनराइड असमता फिगर में हमने बताई थी, यहाँ जो चित्र था उसमें हमने बताया था कॉनराइड असमता क्रस्ट में दो हिस्सों को कैसे विभाजित करती है। नेक्स्ट है क्रस्ट और मेंटल के बीच पाई जाने वाली परत को क्या कहते हैं? अभी हमारे सारे क्वेश्चन डिवाइडेशन वाले बन गए हैं कि कौन कौन से पार्ट किस किस को डिवाइड करता है उसका क्या नाम है। तो हमारा पहला है इसमें क्रस्ट और मेंटल के बीच, यानी ऊपरी परत, क्रस्ट और मेंटल के बीच जो परत होती है जो इन दोनों को अलग करती है उसको हम मोह असंबद्धता कहते हैं, मोह असंबद्धता उसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मेंटल की ऊपरी परत निचली परत के बीच पाई जाने वाली परत को क्या कहते हैं? यानी हम कहें मेंटल के जो हमने दो पार्ट कर रखे हैं, एक ऊपरी परत कर रखा है, एक निचली परत कर रखा है। ऊपरी परत और निचली परत को अलग करने वाली परत को, सीमा को हम क्या कहेंगे, उसको कहते हैं रिपेटी। रिपेटी कहेंगे। तो रिपेटी समता याद रखने के लिए हम ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि मेंटल है तो इसको मेटल से याद रख सकते हैं। धातु और दो धातुओं को हमने अलग करने के लिए उसके बीच में पेटी लगा रखी है। पेटी से मतलब है लकड़ी की पेटी, जिसकी वजह से इन दोनों में करंट ना जुड़े, दोनों जो है एक दूसरे से शॉर्ट ना हो। इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं कि दो मेटल की चीज़ों को एक दूसरे से शॉर्ट होने से बचाने के लिए उसके बीच में एक लकड़ी की पेटी यानी तख्ती रख देते हैं, जिसको इस तरह से इसका नाम याद रहेगा रीपेटी। तो मेंटल की ऊपरी परत और निचली परत दोनों परतों को बीच में, जो हमारी दोनों परतों के बीच में जो परत होगी उसका नाम हमने रिपेटी असंबद्धता रख रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंटल और क्रोड के बीच पाई जाने वाली सीमा को क्या कहते हैं? अब आती है हमारे मेंटल और क्रोड, यानी सेकंड और थर्ड पार्ट के बीच में जो लेयर है उसका नाम है गुटेनबर्ग या विसाट असंबद्धता बोलते हैं, गुटेनबर्ग या विसाट असंबद्धता बोलते हैं। नेक्स्ट, बाहरी और आंतरिक क्रोड के बीच की सीमा को, लास्ट का ये सेंटर जो है हमारा पृथ्वी का, उसकी क्रोड को भी दो भागों में विभाजित किया गया था और बाहरी और आंतरिक क्रोड के बीच की जो सीमा है जो इन दोनों को अलग करती है उसको बोलते हैं लेहमैन असंबद्धता। लेहमैन असंबद्धता याद रखने के लिए हम जानते हैं कि क्रोड का जो नाम रखा गया था वो रखा गया था नीफे। क्रोड का जो नाम था वो था नीफे, क्योंकि इसमें निकिल और एफी से फेरम यानी आयरन, आयरन मीन्स लोहा, लोहा सबसे ज़्यादा पाया जाता है, निकिल और ये लोहा, तो लोहा से लेह हमें याद रहेगा, लेह और लोहा एक जैसा है तो इसलिए हमें याद रहेगा कि क्रोड में लोहा अधिक होता है, इसलिए इसका नाम लेह मैन यानी लोहो मैन, आयरन मैन इसका नाम रख दिया। आयरन मैन सभी जानते ही हैं, सुपर हीरो है, तो इसी के नाम पर अकॉर्डिंग हम यहाँ क्रोड को विभाजित करते हैं। तो ये हमारे क्वेश्चन थे पृथ्वी की संरचना से रिलेटेड, और I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, शिक्षक भर्ती परीक्षा हो चाहे यूपी टेट हो चाहे ctet परीक्षा हो। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए, ताकि मैं आपके लिए भर्तियों से संबंधित g.k. और ये टॉपिक वाइज जो भी हमारे शिक्षक भर्ती परीक्षा में टॉपिक दिए हैं उनसे रिलेटेड वीडियो मैं आपको बना के दे सकूँगा। Thank you, bye bye.